दिवाली पर देवी देवताओं की फोटो लगे पटाखे बेचे तो होगी एफआईआर दर्ज। प्रदेश व्यापार मंडल के निर्देश, मामला सामने आने पर दर्ज कराएँ दुकानदार और कंपनी पर केस। देवी देवताओं की फोटो लगे पटाखों की बिक्री करना इस बार विक्रेताओं को महंगा पड़ेगा। प्रदेश व्यापार मंडल ने इस बार सख्त रुख अपनाया है। आस्था को ठेस पहुंचाने वाले पटाखे विक्रेताओं को धारा दो सौ पचानवे ए के तहत कार्रवाई का खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई जाएगी। प्रदेश व्यापार मंडल की ओर से राज्य के सभी व्यापारियों को दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। सभी को बताया गया है कि अपने इर्द गिर्द इस प्रकार की पटाखा सामग्री बिक्री होने पर संबंधित दुकानदार और कंपनी के खिलाफ पुलिस के पास शिकायत दर्ज करें। संगठन का मानना है कि बीते वर्षों में ऐसा होने से लगातार धर्म आस्था को ठेस पहुंच रही है। किसी भी धर्म का अपमान न हो, इस पर पैनी नज़र रखी जाएगी। हिंदू देवी देवताओं की फोटो लगे पटाखे और आतिशबाजी बाजार में बिक्री के लिए आते हैं। पैकेट्स पर लगे चित्र फिर दूसरे दिन रास्तों पर बिखरे पड़े मिलते हैं। इस बार पटाखा सामग्री बिक्री करने वाले विक्रेताओं पर पैनी नज़र रखेगी। पटाखा बनाने वाली कंपनी और आगे इसे लाकर बिक्री करने वाले दुकानदारों के खिलाफ केस दर्ज किया जाएगा। इस संबंध में व्यापार मंडल कई दिन पूर्व ही प्रदेश सहित जिला ऊना के व्यापारियों को आग्रह कर चुका है। रंगदार मिठाई व ऑनलाइन खरीद न करने का भी आह्वान किया गया है। त्योहारों में रंगदार मिठाइयाँ सहित ऑनलाइन शॉपिंग करने को लेकर भी प्रदेश व्यापार मंडल के व्यापारियों वर्ग को सचेत किया गया है। राज्य के हलवाइयों को भी हल्की मिलावटी रंगदार एवं सेहत के लिए हानिकारक सामग्री का प्रयोग न करने की अपील की है। वहीं स्थानीय व्यापार को बढ़ावा देने के लिए ऑनलाइन शॉपिंग न करने का आह्वान भी प्रदेश के व्यापारियों को किया है।